डियर फ्रेंड्स, भगंदर Fistula एक ऐसी बीमारी है जिसमें गुदा के अंदर जो एनल ग्लैंड्स होती हैं उसमें इन्फेक्शन होकर बाहर स्किन तक वो फैल जाती है। तो अंदर से बाहर तक ये फैली होती है। बाहर जो स्किन होती है उस पर एक छोटा सा सुराख होता है, देखने में लगता है छोटी सी फिंसी है, पर वो Fistula होता है। अब जैसे कि आपका Fistula का ऑपरेशन हो चुका है, तो किसी भी टेक्निक से Fistula का ऑपरेशन किया जाए उसके बाद जो, क्योंकि Fistula जो है डीप होता है हमेशा, कभी भी सुपरफिशियल नहीं होता नॉर्मली। स्किन जो हमारी एपिडर्मिस है यही हमारी बॉडी में प्रोटेक्टिव लेयर है। जो स्किन की तीन तह होती है, एपिडर्मिस, डर्मिस और हाइपोडर्मिस। जो Fistula होता है ये डीप लेयर्स में होता है। तो आप किसी भी टेक्निक से Fistula का इलाज करते हैं तो उसके बाद में वहाँ पे जो जख्म बनता है उसमें से डिस्चार्ज होना, नॉर्मल पानी आना, ये एक नॉर्मल बात है। जब तक जख्म पूरा नहीं भर जाता तब तक वो पानी आता है। ये पानी जो है कुछ दिन से लेकर दो से तीन महीने तक आ सकता है, जो नॉर्मल है। ये डिपेंड करता है कि आपका Fistula कितना डीप था। अब पॉइंट ये है कि कई बार हमें ऐसा लगता है कि यहीं कहीं ये पस ही तो नहीं आ रही, तो उस केस में आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि अगर कोई भी जख्म इन्फेक्टेड होता है तो पस एक तो फाउल स्मेलिंग होगी, दूसरा आपको फीवर आ सकता है, तीसरा वहां पे पेन शुरू हो जाएगा। अगर इन तीनों में से कोई भी सिम्टम है आपको तो आपको डॉक्टर को चेक करवाना चाहिए। अदरवाइज नॉर्मल डिस्चार्ज में कोई वरी करने की ज़रूरत नहीं है। विद टाइम जैसे ही एपिडर्मिस सील हो जाएगी अपने आप से वो डिस्चार्ज बंद हो जाएगा। Thank you.